आज इस वीडियो में गईज मैं आप लोग के साथ एक बहुत ही अमेजिंग ट्रिक शेयर करने वाला हूँ जिससे आप लोग कोर्सेरा के जो प्रीमियम ओनलाइन कोर्सिज हैं जिनके साथ आपको प्रीमियम सर्टिफिकेट मिलते हैं वो आप लोग बिल्कुल फ्री में कर सक आउगे मैंने तो एक कोर्स में ओल्रेडी इन्रोल कर भी लिया है आप लोग देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर आईबीम का एक कोर्स है डाटा इनलिसिज विद पाइथन इस कोर्स में हमने इन्रोल कर लिया है सारी वीडियो का एक्सिज मुझे मिल चुक है अब मैं इस कोर् आप लोग को यही बताने वाला हूँ आप लोग भी कैसे बहुत सारे कोर्स में फ्री में इन्रोल कर सकते हो और सर्डिफिकेट भी ले सकते हो एक छोड़ी से रिक्वेस्ट रहेगी आप लोग के लिए देखो इतना वेलियोबल कंटेंट में सियर करता हूँ तो चैनल को कोस्टिंग हजारों रुपे में होती है जो कि आप लोग फ्री में कर सकते हो बहुत लोग को यह चीज़ पता नहीं होती है और इस टाइप के सर्डिफिकेशन जैसे गूगल आई बीम माइक्रोसॉफ्ट सैप जैसी टॉप कंपनी यहाँ पर अपने सर्डिफिकेशन लिस् सकते हैं एक फाइनेंशल एड का तरीका होता है को सेर्डिफिकेशन फ्री में लेने का बट वह मैं आपको नहीं बता रहा हूं क्योंकि उसमें 15-20 दिन वेट करना पड़ता है और होता है किसी को नहीं मिलता है बट आज इस इडियो में गारंटिड तरीका बताने वाला हू इनफोसीज का एक online learning portal है इनफोसीज springboard उनके साथ partnership की है और इस partnership का फायदा students को, developers को, graduates को सब को मिलने वाला है कैसे मिलने वाला है इनफोसीज पे platform पे जो भी बच्चा register करता है उसको Coursera के premium courses free में करने का मौका मिल रहा है जो कि बहुत बच्चों को नहीं पता वही कैसे register करना है यह भी मैं आपको बता दूँगा कोन को न इलिजिबल है यह मैं आपको बता दूँगा certificate कैसे मिलना है यह मैं आप लोग को बता दूँगा सबसे पहले eligibility की बात करते हैं तो देको इन courses को कोई भी कर सकता है चाहें आप tech background की degree कर रहे हो non-tech background की degree कर रहे हो या फिर सबी courses में आपको certificate भी free में मिलने वाले हैं जस्ट आपको करना क्या है वीडियो को description box में आपको link मिलेगा जो कि Infosys springboard platform का है यहां पे आपको login option मिल जाएगा login बटन पर आप लोग को click कर देना है login बटन पर click करने का था आप लोग को अपना एक account बनाना होगा सबसे पहले Infos personal detail एड़ करनी है next button पर आपको क्लिक करना यह साई detail एड़ करके आपको यहां पर अपनी mail वेगरा verify कर देनी है आप लोग का account बन जाएगा Infosys springboard platform का access आप लोग को मिल चुका है अब यहां पर search content का option आ रहा होगा इस पर आपको click करने है अब यहां पर देखो Infosys platform पर करीब 20,000 plus free courses list out है अगर आप Infosys का certification लेना चाहते हो particularly तो इन में से आप कोई भी course में enroll कर सकते हो तो आप लोग को Infosys certificate मिल जाएगा हर एक course में बट आपका यह की भी आपको तो Coursera का certification चाहिए Google, IBM जैसी company का certification चाहिए तो आपको एक काम करना है यहां पे आपको filters में जाना है filters में Source का option आ रहा होगा, Source में यहाप पर Coursera का option आ रहा होगा, यह select करना है, जब आप Coursera का option select करोगो यहापे particularly तो करीब 800 plus Coursera के courses आप लोग को यहाँ पे list out में दिखाई देंगे, जो कि 800 plus Coursera के courses आप लोग यह वाले जो courses अभी दिखाई दे रहे है, 801 results में, यह सारे courses Coursera के courses हैं जो कि Coursera platform पर हैं और यह सारे courses आप लोग free में कर सकते हो आप जितने मर्जी courses में enroll करना चाहों कर सकते हो देख सकते हो अलग-अलग field के अलग-अलग courses हैं जैसे Java programming का हो गया Excel का हो गया MySQL का हो गया Social Media Marketing का हो गया Python programming का हो गया Social Media Marketing e-commerce का Java classes का deep learning का Google's related course है अलग-अलग courses है अगर आपको को long term में course करना है ये long duration का course करना है तो यहाँ पर filters में जाके आप लोग filter change भी कर सकते हो more than 180 minutes कर सकते हो तो यहाँ पर long term के जो courses है वह आपको दिखाए देंगे 17 hour का Social Media Marketing का course है ये एक university का course है जो कि 28 hour का आप लोग को दिखाई दे रहा होगा ये 39 hour का course है जिसमें आपको database and SQL के बारे में data scientist related skills सिखाई जाएंगे और ये कि ये course है जो कि data analysis with python का course है जो कि beginning level का course है अब मैं आप course में enroll करके भी दिखा देता हूं तो जैसे हम लोग इस course पर ही क्लिक करते हैं किसी बच्चे को data analyst बनना है तो उसके लिए ये course काफी beneficial है जिसमें आपको data analysis के बारे में सिखाए जाएगा विध्याल पो python programming अगर आपको data scientist भी बनना है तो भी आप इस course को check out कर सकते हो इस course में 14 hour का continue मिलेगा beginning level का course है और Coursera platform पर ये course आप लोग के लिए available है तो यहाँ पर start बटन पर क्लिक करके directly enroll कर सकते हो बाइगे देखो particularly किसी बच्चे को data analyst की फिल्ड में ही अपना career देखना है तो एक और premium certification में आपको बता देता हूँ जो आप free में कर सकते हो इसकी वीडियो तीन दिन पहले हम लोगों ने हमारे चैनल पर बनाई थी इस रो की तरफ से इंडियन स्पेस रिसर्च और गोर्रमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से भी free data analyst का certification कराया जा रहा है जो कि 100% online है और 100% certificate आपको मिलेगा यह वाली वीडियो का link में आपको comment box में दे दूँगा description में भी मिल जाएगा तो आप बात करते हैं Coursera में कैसे आप लोग को certificate मिलेगा Coursera में कैसे इंडोल करना है जो कि step 2 है तो यहां पर start button पर click करोगे आप लोग तो opening ना new window पर click करेंगे अब सबसे पहले आप लोग को यहां पर अपना Coursera में account बनाना होगा देखो आपका अगर पुराना account है उसको skip कर देना एक नए account बनाना एक नई शुरुवात कर रहे हो नए courses में इंडोल कर रहे हो free में तो यहां पर continue पर click करना है continue पर click करते हैं आप लोग की mail ID चीएगी जो भी आप लोगोंने Infosys springboard platform पर account बनाया ना जिस mail ID से वही same mail ID आप लोग को यहां पर भी use करनी है आप लोग को एक password बनाना है और continue पर click कर देना है जैसे click करते हो आपके सामने option आता है join the learning program तो देखो Coursera और Infosys की partnership का फाइदा आप लोग में ले रहे हो तो इनका एक learning program है इसको आप लोग जोइन कर रहे हो आप लोग को इन्वाइट किया जा रहे है जस्ट आप लोग को मैंने step by step process बताइए same follow करने कोई भी skip मत कर देना वरना issue हो जाएंगे तो यहां पर यह learning program आप लोग को जोइन करना है join program पर हम ल 3,70,000 लोगों ने students ने enroll किया इस course में पैसे देखे आपको मोका मिल रहा है free में enroll करने का और certificate भी आप लोग को free में ही मिलेगा इस course का यह वाला certificate आप लोग को मिल जाएगा देख सकते हो आना shareable career certificate आपको मिलेगा जो कि आपकी job लेने में future help करेगा industry experts से नए concept आप लोग content आप लोग को दिखा देता हूं data analysis with python का जो यह course है इसमें हम लोग ने enroll कर लिया अब यह course की सारी detail आप लोग को दिखाए देने लग जाएंगी week 1, week 2, week 3, week 4, week 5, week 6, week 6 यहां पे content मिल जाएगा get started पे click करके आप लोग यह वीडियो पर गहरा देख सकती हो यह सारी वीडिय content के option पे जब आप लोग जाते हो तो जब आप लोग course को complete कर लेते हो assignment को quizzes को complete कर लेते हो तो यहां पे आप लोग को certificate आप लोग को दिखाई देने लग जाएगा just आप लोग को आपका name verify करना है that is the name will appear on your certificate आपको name verify करना जो आपको certificate पे चाहिए तो यहां पे आप लोग partnership की गई है Coursera और Infosys ने वो कभी भी देखो disclose कर दी जा सकती है या फिर कुछ भी हो सकता है तो एक छोड़ी सी टिप ये रहेगी मेरी आप लोगों से कि अभी तो देखो Coursera platform पर आप लोग को करीब 800 plus courses दिखाई दे रहे हैं जो कि आप लोग free में कर सकते हो तो मेरा suggestion यही है आप लोग के लिए कि आप लोग को जो course लगता है in future आप लोग के लिए फायदे मंद रह सकता है उस course में आप enroll करके रख लो क्योंकि 2-3 मेने का आप लोग के पास time रहेगा अगर अभी time नहीं है इंडरोल करके रख लो इन future आप लोग course में इंडरोल कर सकते हो बाद में भी आप लोग इस वीडियो पर आ के इंडरोल कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है बट हो सकता है यह partnership अगर close हो जाती है तो access ना मिले या फिर कुछ भी issue हो सकता है एक बाद इंडरोल कर लोगे न तो कोई issue नहीं होगा तो आप लोग कभी भी पढ़ सकते हो इन courses से तो इस तरीके से आप लोग को इन courses का फायदा उठाना है इस वीडियो में गाईस बस इतना ही thank you for watching